हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में आप सबके साथ टू केक्स के डिज़ाइन शेयर कर रही हूँ और साथ में ही लास्ट लास्ट वीडियो में मैंने जो भी कमेंट पढ़े आप लोगों की जो भी क्वेरीज थी मैं उन सब के आंसर करने वाली हूँ। आज कुछ क्वेरीज के आंसर करूँगी क्योंकि एक वीडियो में बहुत सारी चीज़ों के आंसर तो मैं एक साथ नहीं कर सकती क्योंकि वीडियो फिर बहुत लंबा हो जाता है। तो सबसे पहले मैं आप सबके साथ जो शेयर कर रही हूँ वो पहला क्वेश्चन ये है, आप कई बार मैं पढ़ चुकी हूँ क्वेश्चन, आप लोगों में से काफ़ी लोग पूछ रहे हैं कि न्यू बेकर के लिए क्या सजेस्ट करूँ मैं और अगर मैं अमाउंट लेती हूँ तो किस तरीके से लेती हूँ, क्या मैं एडवांस अमाउंट मांगती हूँ अपने जो क्लाइंट होते हैं उनसे, या फिर आप लोगों को कैसे अपना बिजनेस स्टार्ट करना चाहिए, इस सब के बारे में कुछ कुछ Tips मैं बताऊँगी। तो जब मैंने स्टार्ट किया था अपना बिजनेस, आज से two and half year I think होने वाला होगा अभी, तब मैंने जब स्टार्ट किया था तो मैंने जो रेट अपने cake के, भले ही मैं स्क्रैच से बनाती थी अपना cake, तो मैंने वो कम ही रखे थे जिससे कि लोगों को एक ये रीज़न उन्हें मिले कि हाँ cake थोड़ा, क्योंकि जब आप स्टार्ट करते हो तो लोगों को पता नहीं होता कि आपका काम कैसा है, इवन आपको खुद भी नहीं पता होता जब लोगों के रिव्यूज़ आते हैं और लोग आप लोगों को बताते हैं और आपको डिज़ाइंस कैसा बनाना, तो ये सारी चीज़ें एक्सपीरियंस से आती हैं। तो स्टार्टिंग में मैंने जो अपना रेट अपने cake का रखा था तो बहुत एक बेसिक रेट के साथ मैंने स्टार्ट किया था। भले ही मैं स्क्रैच से cake बनाती थी तो बस मैंने जो मार्केट का रेट होता है उससे मेरा थोड़ा सा मतलब फिफ्टी ट्वेंटी रुपीज़ ज़्यादा था, मैं उसके अकॉर्डिंग ही अपना cake बनाती थी। और स्टार्टिंग में मेरे cake बहुत ओवरवेट जाते थे क्योंकि तब मुझे मेज़रमेंट का बिल्कुल भी एक्सपीरियंस नहीं था कि मेज़रमेंट, परफेक्ट मेज़रमेंट के साथ cake कैसे बनाना है। मैं खुद भी एक सेल्फ लर्नर लर्नर हूँ, मैंने कोई कोर्स नहीं किया है, कोई मैंने बड़े बड़े कोर्सेज नहीं किए, कुछ भी नहीं किया हुआ। मुझे बस एक शौक़ था और ये मेरी हॉबी थी। पहले मैं अपने घर के लिए cake बनाती थी जस्ट ऑन ओकेजन्स, बट धीरे धीरे मुझे ऐसा लगा कि लोग बहुत प्रेस करते थे कि अच्छे केक्स बनाते हो, तो फिर मैंने धीरे से स्टार्ट किया अपना बिजनेस। और उसके बाद जब मैंने बेसिक रेट के साथ अपना स्टार्ट किया और जैसे ही मेरा केक्स लोगों को बहुत पसंद आने लगे, मेरे पास बहुत सारे ऑर्डर्स आने लगे, उसके बाद अपने cake के प्राइसेस को मैंने थोड़ा सा बढ़ाया जिससे कि मैं थोड़ी सी अर्निंग भी कर पाऊँ और बिजनेस में जो इन्वेस्टमेंट होती है उसके साथ मैं थोड़ा सा प्रॉफिट भी अर्न कर पाऊँ। तो इस तरीके से आप लोग भी जो न्यू बेकर्स हैं, आप लोगों को अपना पहले बिजनेस स्टार्ट करो। स्टार्टिंग में थोड़ी मेहनत करनी होती है, स्टार्टिंग में आप एकदम प्रॉफिट के बारे में ना सोचो, पहले अपना काम अच्छा करो, लोगों को आपका काम पसंद आने लगेगा तो लोग आपको पे भी बहुत अच्छा करेंगे। अगर आपका काम अच्छा है तो आपको सक्सेस मिलने से कोई भी नहीं रोक सकता, आप बहुत आगे बढ़ोगे। सेकंड क्वेश्चन ये है कि क्या मैं अपने जो मेरे क्लाइंट्स और कस्टमर्स होते हैं उनसे मैं एडवांस में पेमेंट लेती हूँ? तो जी नहीं, मैं कभी भी एडवांस पेमेंट नहीं लेती। उसका रीज़न ये है कि मेरे पास जो कस्टमर और क्लाइंट्स आते हैं वो मोस्ट ऑफ द नॉन में होते हैं, क्योंकि मैं जहाँ रहती हूँ वहाँ मैं सिटी से काफ़ी दूर एक टाउनशिप में रहती हूँ, एक पावर प्लांट में रहती हूँ तो वहीं से मुझे मोस्ट ऑफ़ द ऑर्डर्स मिलते हैं। तो मैं कभी भी वो उन लोगों को मैं नॉन होते हैं, वो लोग मेरे मोस्ट ऑफ़ द नॉन होते हैं। जब भी कोई अननोन पर्सन होता है या फिर मुझे टाउनशिप के बाहर से कोई ऑर्डर आता है तो मैं एडवांस पेमेंट लेती हूँ बड़े केक्स का और छोटे केक्स होते हैं तो मैं डिलीवरी के टाइम पर जब भी पिकअप का जो टाइम होता है उस टाइम पर मैं अपना फुल चार्ज जो भी है cake का वो लेती हूँ। तो आप लोग अगर अपने जो भी आपके पास ऑर्डर आ रहा है उनको नहीं जानते हैं, वो अननोन है तो आप लोग बिल्कुल एडवांस पेमेंट ले सकते हैं। अगर आप फुल एडवांस पेमेंट नहीं ले रहे हैं तो डेफिनेटली आप हाफ़ पेमेंट तो ले सकते हैं और बिल्कुल आपको लेना भी चाहिए क्योंकि जिसको आप जानते नहीं हो, जिससे आपका कोई लिंक नहीं है तो उससे आप डेफिनेटली एडवांस पेमेंट आपको लेना चाहिए। तो अभी थोड़ा सा cake के बारे में बात कर लेते हैं। तो ये वाला जो मैं cake बना रही थी, चॉकलेट ट्रफल मैंने बनाया है वन के में और इसके लिए मैंने सेवन इंच cake मोल्ड का यूज़ किया है। उसके बाद गनाश की फिलिंग मैंने बहुत अच्छे से की है, टू इस टू वन के रेशियो में गनाश बनाया है, बल्कि चॉकलेट थोड़ा सा और ज़्यादा ही लिया है। आ, मैंने ग्राम्स में मैंने किया था, अगर 500 ग्राम मैंने यहाँ पर डार्क कंपाउंड लिया है तो यहाँ पर मैंने 220 ग्राम्स इसमें क्रीम ऐड क्रीम ऐड की है, क्योंकि अभी बहुत गर्मी आ गई है, बहुत ज़्यादा क्रीम आप ऐड करोगे तो गनाश काफ़ी पतला हो जाएगा और गर्मी के इस समर सीज़न में बिल्कुल भी गनाश जो है बहुत जल्दी मेल्ट होता है बाहर निकलने, तो गनाश को आप थोड़ा थोड़ा सा थिक रखोगे, थोड़ा सा गाढ़ा रखोगे तो ज़्यादा अच्छा होगा, जिससे कि वो मेल्ट नहीं होगा और आपकी डिलीवरी में प्रॉब्लम नहीं होगी। और इस cake के सेम कलर कॉम्बिनेशन से ही मैंने सेकंड cake बनाया है, उसमें मैं आप लोगों को कलर जो बनाया है वो मैं आप लोगों को दिखा दूंगी। और इस cake में जो मैंने नोज़ल यूज़ किए थे वो मैंने nozzle number three thirty one use किया है, nozzle number M one use किया है और उसके बाद नोज़ल नंबर फोर भी यूज़ किया है। तीन नोज़ल मैंने यूज़ किए थे। अभी ये वाला जो cake बना रही हूँ ये मैं आ, सिंपल वनीला फ्लेवर में cake बना रही हूँ और ये मैंने सिक्स इंच cake मोल्ड में Bake किया है। हाफ के जी का ये cake है। कुछ क्लाइंट्स ऐसे भी होते हैं, कस्टमर्स ऐसे भी होते हैं जिनको क्या है ना cake बड़ा दिखने वाला चाहिए होता है। अगर फाइव इंच cake मोल्ड में उनको cake बना कर दे दो, वो टॉल होता है तो उन लोगों को लगता है cake बहुत छोटा है या हाफ के जी तो लग ही नहीं रहा। तो ये वाला जो cake बना रही थी तो ऐसे ही किसी कस्टमर के लिए मैं बना रही थी, तो इसीलिए मैंने इसके बनाने के लिए सिक्स इंच cake मोल्ड का यूज़ किया था। सिक्स इंच cake मोल्ड में बना हुआ cake थोड़ा सा बड़ा लगता है, वेट उसका भी उतना ही होता है, बट हाँ ये सच है कि ये देखने में बड़ा लगता है। तो मैंने सिंपल वनीला फ्लेवर में ये cake बनाया था, सिक्स इंच में Bake किया था और उसके बाद मैंने टू लेयर्स में इसे डिवाइड किया है। वनीला फ्लेवर में बना रही थी तो इसमें मैं कोई भी क्रश ऐड कर देती हूँ या फिर मिक्स्ड बेरी ऐड कर देती हूँ या फिर चेरी क्रश ऐड कर देती हूँ। तो यहाँ पर मैंने मिक्स्ड बेरी क्रश में ऐड कर दिया था और उसके बाद इसकी लेयरिंग कर ली है। उसके बाद फाइनल फ्रॉस्टिंग मैं इसकी ऑफ वाइट कलर से कर रही हूँ। तो ये दोनों जो cake थे वो दोनों मेल मेंबर के लिए ही थे। तो बहुत सारे लोग परेशान हो जाते हैं जब भी कि मेल मेंबर के लिए कोई cake आता है तो डिज़ाइन और कलर कॉम्बिनेशन कैसे चूज़ करें। तो ब्लू के अलावा भी बहुत सारे शेड्स होते हैं जो आप लोग मेल मेंबर के लिए बनाने के लिए यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पर मैंने जो दोनों केक्स में यूज़ किया है वो ग्रीन के शेड यूज़ किए हैं।
तो अभी मैं इसका कलर कॉम्बिनेशन आपको बनाकर दिखाऊँगी। सेम पहले वाला जो cake बनाया मैंने इससे पहले आपको बनाकर दिखाया, सेम वही कलर कॉम्बिनेशन मैंने इसमें यूज़ किए हैं। पर इसका जो बेस है वो मैंने ऑफ वाइट रखा है और उसमें बेस मैंने येलो रखा था। और इसके कलर कॉम्बिनेशन बनाने के लिए मैंने सिंपल वाइट वनीला जो क्रीम है उसमें मैंने टू ड्रॉप्स ग्रीन ऐड किया है और उसके बाद टू ड्रॉप्स ही ब्लैक ऐड किया है और उसके बाद ग्रीन का मैंने ये शेड बनाया है। और इस शेड को मिक्स करने के बाद इसमें से मैंने आधा कलर एक पाइपिंग बैग में डाल लिया था और उसके बाद हाफ कलर में मैंने थोड़ा सा येलो ऐड किया है। तो यहाँ पर येलो थोड़ा सा ज़्यादा डल गया था, उसे मैंने हटा दिया था क्योंकि बहुत ज़्यादा येलो मैं ऐड कर दूँगी तो ये पैरेट ग्रीन कलर बन जाता, बहुत जो आ, बहुत सो वाला पैरेट ग्रीन होता है, बहुत एकदम खिलता हुआ वो वाला बन जाता है। ये भी पैरेट ग्रीन का ही शेड है। तो उसके बाद इसको बनाने के बाद मैंने दो कलर कॉम्बिनेशन यूज़ करके इसकी इसकी डेकोरेशन की है। तो यहाँ पर मैं जो नोज़ल यूज़ कर रही हूँ, मैंने ये नोज़ल नंबर थ्री थर्टी वन लिया है शायद, हाँ थ्री थर्टी वन मैंने नोज़ल नंबर यहाँ पर यूज़ किया है। और उसके बाद इससे मैंने टॉप पर ये बॉर्डर बनाया है। तो कोई भी नोज़ल आप ले सकते हो, इसकी जगह पर आप एम वन भी ले सकते हो, क्लोज स्टार भी ले सकते हो। और दूसरा नोज़ल मैंने जो लिया है वो मैंने फोर भी लिया है। और जो सेकंड वाला शेड बनाया था उससे मैं नीचे बेस पर बॉर्डर बना रही हूँ। और सेम इसी नोज़ल का यूज़ करके मैंने टॉप पर दूसरा बॉर्डर बनाया है। डबल बॉर्डर बनाकर मैंने ये डिज़ाइन क्रिएट किया है। तो बड़ा नोज़ल मैंने इसलिए चूज़ किया था क्योंकि बड़े नोज़ल से बड़ा बॉर्डर क्रिएट होगा और इससे cake की हाइट भी इन्हेंस होगी और cake देखने में और ज़्यादा थोड़ा सा बड़ा लगेगा। और उसके बाद सेम नोज़ल का यूज़ करके मैंने ये रोजेस भी बना दिए थे। अगर आप ये रोजेस नहीं भी बनाओगे तब भी cake बहुत अच्छा लगेगा। बाद में मुझे रियलाइज़ हुआ कि रोजेट नहीं बनानी चाहिए तो cake और भी ज़्यादा अच्छा लगता। उसके बाद कुछ गोल्डन स्प्रिंकल्स मैंने ऐड किए थे, जैसे ग्रीन कलर और ज़्यादा हाईलाइट हो गया है और cake देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा था। तो ब्लू के अलावा आप बहुत सारे कलर कॉम्बिनेशन यूज़ कर सकते हो मेल के लिए cake बनाने के लिए। बहुत सारे कलर कॉम्बिनेशन मैं आप सब लोगों को हर वीडियो में बनाकर दिखाती हूँ। तो इस तरीके से मैंने ये दोनों cake बनाए थे। कलर्स के बारे में भी आप लोग बार बार पूछते रहते हो, तो पेपिलोन ब्रांड के जेल फूड कलर मैं ऐड करती हूँ अपने आ, cake बनाने के लिए। और अगर आप लोग सारे वीडियोस मेरे देखोगे तो आप लोगों को हर वीडियो में कुछ ना कुछ नया और कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलेगा, कुछ ना कुछ Tips & Tricks मिलते रहेंगे। तो वीडियो को देख लिया करो, आप लोग बार बार वही सेम क्वेश्चन रिपीट करते रहते हो। आ, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।